गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हम फिर से हाजिर हैं एक नए डिक्टेशन के साथ। आज की डिक्टेशन 80 और 100 दोनों गति से है। सबसे पहले 80 शब्द प्रति मिनट होगा, उसके बाद 100 शब्द प्रति मिनट। एडिटोरियल वही है, बस उसे 80 और 100 दोनों गति में प्रेजेंट किया गया है। 80 शब्द प्रति मिनट जो लिखते हैं वो तैयार हो जाएं, क्योंकि ठीक तीन सेकंड बाद एडिटोरियल स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्ट। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के संबंध में अभद्र ट्वीट करने वाले स्वतंत्र पत्रकार प्रशांत कनौजिया को रिहा होना ही था, लेकिन इस रिहाई के उपरांत भी यह प्रश्न अनुत्तरित है कि आखिर अभिव्यक्ति की आज़ादी का मनमाना इस्तेमाल करने वालों पर लगाम कैसे लगाई जाए। इस सवाल का जवाब इसलिए तलाशा जाना चाहिए क्योंकि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के नाम पर किसी को कुछ भी कहने या करने की इजाज़त दी जाएगी तो तो फिर भारत जैसे देश में हालात बिगड़ सकते हैं। फर्जी खबरों के इस दौर में हर किसी को और खासकर खुद को पत्रकार कहने वालों को तो कहीं अधिक जिम्मेदारी का परिचय देना चाहिए, चाहे वह किसी मीडिया संस्थान से जुड़ा हो या फिर स्वतंत्र तौर पर सक्रिय हो। जिम्मेदारी का परिचय इसलिए भी दिया जाना चाहिए क्योंकि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता असीम नहीं है। प्रत्येक अधिकार किसी ना किसी कर्तव्य का भी बोध कराता है, लेकिन यह साफ है कि प्रशांत कनौजिया को ऐसा कोई बोध नहीं था। मुश्किल यह है कि उनके जैसे तथाकथित पत्रकारों की कमी नहीं। प्रशांत कनौजिया भले ही स्वतंत्र पत्रकार के तमगे से लैस हों, लेकिन योगी आदित्यनाथ के संदर्भ में उनका ट्वीट पत्रकारिता को शर्मसार करने वाला ही अधिक था। उनके अन्य अनेक ट्वीट भी ऐसे हैं जो पत्रकारिता की आड़ में किए जाने वाले छिछोरेपन को ही बयान करते हैं। यदि उनके जैसे लोग पत्रकार के रूप में जाने जाएंगे तो फिर न तो पत्रकारिता की प्रतिष्ठा की रक्षा हो पाएगी और न ही स्वस्थ माहौल में विमर्श हो पाएगा। इससे इनकार नहीं कि उत्तर प्रदेश पुलिस ने प्रशांत कनौजिया को गिरफ्तार कर जरूरत से ज़्यादा सख्ती दिखाई। पुलिस को गिरफ्तारी से बचना चाहिए था। कम से कम अब तो उसे यह आभास होना चाहिए कि आनन फानन गिरफ्तारी से प्रशांत कनौजिया को न केवल अतिरिक्त प्रचार मिला बल्कि उत्तर प्रदेश सरकार की किरकिरी भी हुई। एडिटर्स गिल्ड जैसी संस्थाओं का प्रशांत कनौजिया के पक्ष में खड़ा होना समझ में आता है, लेकिन क्या इन संस्थाओं को यह नहीं देखना चाहिए कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के नाम पर एक स्वतंत्र पत्रकार ने क्या किया? प्रशांत कनौजिया ने जो किया उसे पत्रकारिता के दायरे में रखना तो इस पेशे की साख से खेलना है। क्या एडिटर्स गिल्ड और ऐसी ही अन्य संस्थाओं को इसकी चिंता नहीं करनी चाहिए कि पत्रकारिता के नाम पर इस पेशे को बदनाम करने वाले काम ना होने पाएं। यह पहली बार नहीं है जब किसी को सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक पोस्ट के आरोप में गिरफ्तार किया गया हो। ऐसे मामले रह रहकर सामने आते ही रहते हैं, लेकिन विडंबना यह है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी की वकालत करने वाले अलग-अलग मामलों में भिन्न-भिन्न रवैया अपनाते हैं। इससे बड़ी विडंबना यह है कि कई बार अदालतें भी ऐसा करते दिखती हैं। आज जब सोशल मीडिया का दायरा बढ़ता जा रहा है और हर कोई अपने विचार व्यक्त करने के लिए कहीं अधिक स्वतंत्र है, तब ऐसी कोई व्यवस्था बननी ही चाहिए जिससे न तो अभिव्यक्ति की आज़ादी का दुरुपयोग हो सके और न ही ज़रूरत से ज़्यादा कठोर कार्रवाई। डिक्टेशन समाप्त हुआ। उम्मीद है आप लोगों ने लिखा होगा। अगला डिक्टेशन है सौ शब्द प्रति मिनट से। बता दें ये टोटल वर्ड्स हैं और ये स्पीड लिखा हुआ है। रेगुलर अगर स्पीच आपको चाहिए तो इसी चैनल को ई डिक्टेशन को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, और अगर री रिकॉर्डिंग आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, फ्री हैं आप। और रेडी हो जाइए सौ शब्द प्रति मिनट राइटर्स, क्योंकि ठीक तीन सेकंड बाद हम स्पीच को स्टार्ट कर देंगे। स्टार्ट। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के संबंध में अभद्र ट्वीट करने वाले स्वतंत्र पत्रकार प्रशांत कनौजिया को रिहा होना ही था, लेकिन इस रिहाई के उपरांत भी यह प्रश्न अनुत्तरित है कि आखिर अभिव्यक्ति की आज़ादी का मनमाना इस्तेमाल करने वालों पर लगाम कैसे लगाई जाए। इस सवाल का जवाब इसलिए तलाशा जाना चाहिए क्योंकि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के नाम पर किसी को कुछ भी कहने या करने की इजाज़त दी जाएगी तो फिर भारत जैसे देश में हालात बिगड़ सकते हैं। फर्जी खबरों के इस दौर में हर किसी को और ख़ासकर खुद को पत्रकार कहने वाले को तो कहीं अधिक जिम्मेदारी का परिचय देना चाहिए, चाहे वह किसी मीडिया संस्थान से जुड़ा हो या फिर स्वतंत्र तौर पर सक्रिय हो। जिम्मेदारी का परिचय इसलिए भी दिया जाना चाहिए क्योंकि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता असीम नहीं है।
प्रत्येक अधिकार किसी न किसी कर्तव्य का भी बोध कराता है, लेकिन यह साफ है कि प्रशांत कनौजिया को ऐसा कोई बोध नहीं था। मुश्किल यह है कि उनके जैसे तथाकथित पत्रकारों की कमी नहीं। प्रशांत कनौजिया भले ही स्वतंत्र पत्रकार की तमगे से लैस हों, लेकिन योगी आदित्यनाथ के संदर्भ में उनका ट्वीट पत्रकारिता को शर्मसार करने वाला ही अधिक था। उनके अन्य अनेक ट्वीट भी ऐसे हैं जो पत्रकारिता की आड़ में किए जाने वाले छिछोरेपन को ही बयान करते हैं। यदि उनके जैसे लोग पत्रकार के रूप में जाने जाएंगे तो फिर न तो पत्रकारिता की प्रतिष्ठा की रक्षा हो पाएगी और न ही स्वस्थ माहौल में विमर्श हो पाएगा। इससे इनकार नहीं कि उत्तर प्रदेश पुलिस ने प्रशांत कनौजिया को गिरफ्तार कर जरूरत से ज़्यादा सख्ती दिखाई। पुलिस को गिरफ्तारी से बचना चाहिए था। कम से कम अब तो उसे यह आभास होना चाहिए कि आनन फानन गिरफ्तारी से प्रशांत कनौजिया को न केवल अतिरिक्त प्रचार मिला, बल्कि उत्तर प्रदेश सरकार की किरकिरी भी हुई। एडिटर्स गिल्ड जैसी संस्थाओं का प्रशांत कनौजिया के पक्ष में खड़ा होना समझ में आता है, लेकिन क्या इन संस्थाओं को यह नहीं देखना चाहिए कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के नाम पर एक स्वतंत्र पत्रकार ने क्या किया? प्रशांत कनौजिया ने जो किया उसे पत्रकारिता के दायरे में रखना तो इस पेशे की साख से खेलना है। क्या एडिटर्स गिल्ड और ऐसी ही अन्य संस्थाओं को इसकी चिंता नहीं करनी चाहिए कि पत्रकारिता के नाम पर इस पेशे को बदनाम करने वाले काम ना होने पाएं। यह पहली बार नहीं है जब किसी को सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक पोस्ट के आरोप में गिरफ्तार किया गया हो। ऐसे मामले रह रहकर सामने आते ही रहते हैं, लेकिन विडंबना यह है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी की वकालत करने वाले अलग-अलग मामलों में भिन्न-भिन्न रवैया अपनाते हैं। इससे बड़ी विडंबना यह है कि कई बार अदालतें भी ऐसा करती दिखती हैं। आज जब सोशल मीडिया का दायरा बढ़ता जा रहा है और हर कोई अपने विचार व्यक्त करने के लिए कहीं अधिक स्वतंत्र है, तब ऐसी कोई व्यवस्था बननी ही चाहिए जिससे न तो अभिव्यक्ति की आज़ादी का दुरुपयोग हो सके और ना ही ज़रूरत से ज़्यादा कठोर कार्रवाई। डिक्टेशन समाप्त हुआ। उम्मीद है आप लोगों ने लिखा होगा। ये एडिटोरियल सेम था, बस स्पीड बढ़ा दी गई ताकि जो लोग सौ शब्द प्रति मिनट लिखती हैं उनके लिए। और रेगुलर स्पीच चाहिए मॉर्निंग में गुड मॉर्निंग मैसेज के साथ, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकती हैं और अगर पुनः रिकॉर्ड करके शेयर करना है तो भी आप रिकॉर्डिंग कर सकती हैं। Thanks for watching.